Hello everyone, welcome to Princy Education channel. Friends, यहाँ पर हम लोग बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। जैसे कि आपके एग्ज़ाम्स बहुत ज़्यादा पास आने वाले हैं एंड बहुत सारे स्टूडेंट्स इस डर में हैं कि किस तरीके से स्टडी करूँ, अभी मुझे स्कूल की भी स्टडी करनी है, ऑनलाइन भी करना है, कोचिंग भी करना है, सेल्फ स्टडी भी करना है, सो टेस्ट सीरीज़ भी सॉल्व करनी है, क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करना है, किस तरीके से मैं स्टडी करूँ। सो यहाँ पर हम लोग उन स्टूडेंट्स के लिए बात करेंगे जो मॉर्निंग में स्टडी करना पसंद करते हैं, मीन्स जो मॉर्निंग में जल्दी उठ जाते हैं। और इससे पहले वाले प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था कि जो नाइट में स्टडी कर सकते हैं। सो यहाँ पर जो मॉर्निंग में स्टडी कर सकते हैं वो स्टूडेंट्स इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना, क्योंकि मैंने यहाँ पर आपको टाइम के अकॉर्डिंग किस टाइम आपको कैसे वर्क करना है वो सभी बताया है। ध्यान रखना, इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि हम हमेशा स्मार्ट वर्क करेंगे, not hard work. हमें हार्ड वर्क नहीं, स्मार्ट वर्क करना है, क्योंकि स्मार्ट वर्क में आपकी हार्ड वर्क भी आ जाता है। हार्ड वर्क क्या होता है? हार्ड वर्क का मतलब more input but less output, means आपने मेहनत तो ज़्यादा कर दी लेकिन आपको आउटपुट नहीं मिला। लेकिन स्मार्ट वर्क क्या होता है? Less input more output, means आपने मेहनत की और आउटपुट उससे भी ज़्यादा मिला। सो वो कैसे मिलेगा? वो मिलेगा आपको जब आप प्रॉपर नींद लेंगे, प्रॉपर आप अपनी डाइट लेंगे, प्रॉपर आप अपना एंजॉय करेंगे, प्रॉपर आप स्टडी करेंगे। ठीक है, आपको सारी टेंशन दूर हो जाएगी। फ्रेंड्स, आपके यहाँ पर स्कूलिंग का टाइम भी कंप्लीट होगा, ट्यूशन का भी होगा और सेल्फ स्टडी का भी होगा। सबसे पहले मॉर्निंग में स्टडी करने वाले स्टूडेंट्स को कभी भी ध्यान रखना, ऐसा नहीं है कि आप आज छोड़ दें, चलो कल को स्टडी कर देंगे, आज थोड़ा देर और सो जाते हैं, चलो परसों को स्टडी करेंगे, चलो इसके 2 दिन बाद स्टडी करेंगे, अभी थोड़ा सा और सो जाते हैं। ये नहीं करना है, आपको अपना टाइम टेबल के अकॉर्डिंग स्टडी करना है। अगर आप सुबह मॉर्निंग में 4:30 बजे उठते हैं तो आपको 1 घंटे का टाइम है, 4:30 से 5 बजे तक का आपको उस बीच रेडी हो जाना है स्टडी के लिए। आपको टी कॉफ़ी जो लेना है, आप अच्छे से रेडी होकर ब्रश करके आप अपना बैठ जाना है। मीन्स आपको अपने माइंड में डिसाइड कर लेना है कि मुझे इतने बजे उठना है। इसके लिए मैं आपको एक कोटेशन भी समझा देती हूँ। आपने कोटेशन सुनी होगी, एक ऐसा लक्ष्य डिसाइड करो जो आपको मॉर्निंग में बेड से उठने से मजबूर कर दे। मीन्स एक ऐसा लक्ष्य अपना निर्धारित कर लो जो आपको सुबह बिस्तर से उठने पे मजबूर कर दे। ये आप कोटेशन अगर अपने दिमाग में बसा लेंगे और ध्यान रख लेंगे अपने उस एम को कि मुझे 99% मार्क्स लाने हैं या मुझे 100% मार्क्स लाने हैं और मुझे स्टडी करनी है, या फिर मुझे आज ये वाला चैप्टर कंप्लीट कर लेना है, मुझे इस सब्जेक्ट का ये वाला कंप्लीट करना है, ये सब्जेक्ट का ये वाला करना है, इस सब्जेक्ट का ये वाला करना है। अगर आपने ये डिसाइड कर लिया तो आप ऑटोमेटिकली उठ जाएंगे। आपको ध्यान रहेगा 5:30 बजने वाले हैं, अलार्म बज गया, चलो भाई उठ जाओ।
आप बिल्कुल नहीं सोचेंगे मैं इसे कल कर लूँ। अगर आप डिसाइड कर लेंगे यस मुझे आज ये करना है, यस मुझे आज ये करना है। आपको अगर लाइफ में सक्सेस पानी है, अगर आप लाइफ में सक्सेस पाना चाहते हैं तो अपने एम के अकॉर्डिंग चलना है, आपको वो चीज़ करनी है। आपको किसी भी चीज़ के लिए कल परसों पर नहीं डालनी है चीज़ को। मीन्स जैसे कि आप जानते हैं, काल करे सो आज कर, आज करे सो आप, ये कोटेशन आप अच्छे से जानते हैं ना। मीन्स आपको अपनी मेहनत कंटिन्यू करते रहना है, राइट। सो सक्सेस पाने का एक बहुत अच्छा तरीका है कि TimeTable के अकॉर्डिंग काम करना, मीन्स आपको कल पे नहीं डालना है। क्लियर ना? बात कर लेते हैं टाइम शेड्यूल की। 4:30 टू 5:30 के बीच का आपका टाइम है। इस बीच आपको उठकर ब्रश करके कॉफ़ी वगैरह लेना, टी लेना, जो आप पसंद करें, दूध लेना, जो भी आप पसंद करें वो लेकर आपको रेडी होकर बैठ जाना है, राइट। आप स्टडी के लिए बैठ जाते हैं। Then 5:30 to 8:30 3 hours का आपका टाइम होगा। इसमें आपको उठना नहीं है, आपको क्या करना है, सिर्फ स्टडी करनी है। और क्या स्टडी करना है, मॉर्निंग टाइम में न्यूमेरिकल कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन करने हैं, क्योंकि मॉर्निंग का टाइम ऐसा टाइम होता है जिस बीच आप चीज़ें बहुत इजीली और जल्दी क्लियर कर सकते हैं, आप भूलते नहीं हैं उस चीज़ को। सो जैसे कि आपका साइंस हो जाता है, मैथ्स हो जाता है, कंप्यूटर की कोडिंग हो जाती है, ठीक है, ये सब न्यूमेरिकल बेस्ड आप चीज़ें प्रैक्टिकली जो भी करना चाहते हैं वो सब आपको 3 आवर्स में कर लेनी है, क्योंकि मैथ्स में आपको ज़्यादा टाइम लगता है, न्यूमेरिकल्स में आपको ज़्यादा टाइम लगता है। सो वो सब चीज़ें आपको इन 3 आवर्स में कर लेनी है, हो जाएगा, राइट। सो आपको डिसाइड करना है कि मैंने ये चैप्टर कर लिया, डेली एक एक चैप्टर का आपने टारगेट बना लिया या हाफ ऑफ चैप्टर का आपने टारगेट बना लिया। डेज डिसाइड कर लीजिए, इतने डेज आपके पास रहते हैं, इसके अकॉर्डिंग 2 डेज में मुझे मैथ्स का फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। एंड then मुझे रिवीजन भी करना है। फ्रेंड्स, मैंने जो स्टूडेंट्स ऑनलाइन स्टडी नहीं कर रहे हैं, क्योंकि स्कूल में भी आपकी स्टडी होती होगी, ट्यूशन पे भी होती होगी, जो लोग ऑनलाइन स्टडी या स्कूल स्टडी नहीं कर रहे हैं या फिर ट्यूशन स्टडी नहीं कर रहे हैं, उनके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है, वो स्टूडेंट्स उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, जिससे आप स्कूलिंग एंड ट्यूशन टाइम को क्लियर कर सकेंगे, कैसे कवर करना है, ठीक है। तो आपको 5:30 टू 8:30 के बीच का टाइम क्लियर हो गया कि आपको उसमें क्या करना है, आपको इस टाइप के क्वेश्चंस कर लेने हैं। Now 8:30 to 9 AM आपको क्या करना है, ब्रेकफास्ट करना है, रेस्ट लेना है, ब्रेकफास्ट करना है, जो भी आपको करना है वह आप कर सकते हैं। उसके बाद 9 बजे से 2 बजे तक आप अपना स्कूल, कोचिंग, ऑनलाइन स्टडी जो भी चाहें, जैसा चाहें वैसा करें। मीन्स आपका जो स्कूलिंग है, स्कूल जाते हैं स्टूडेंट्स, स्कूल का करें, ऑनलाइन स्टडी करते हैं ऑनलाइन करें, कोचिंग करते हैं कोचिंग करें, जैसा आप करते हैं वैसा आप कर सकते हैं।
Then 2 PM to 4 PM आपको लंच एंड रेस्ट, मीन्स एक घंटा आप, आधा घंटा आप लंच करें फैमिली के साथ, अपने घर में मम्मी की पापा की किसी की हेल्प करानी है वो कर ले, बाजार का कोई काम है वो कर ले, गेम खेलना है गेम खेल ले, व्हाट्सअप चलाना है व्हाट्सअप चला ले, सोना है सो जाए। एटलीस्ट एक घंटा तो आप रेस्ट जरूर करें। एक घंटा आप अपने अदर वर्क करें एंड एक घंटा आप रेस्ट करें। अगर आपको नींद नहीं भी आ रही है तो भी आप सो जाइए, आप लेट जाइए, क्योंकि रेस्ट माइंड को ज़रूरी है। आप स्टडी कर रहे हैं पूरा दिन तो माइंड को रेस्ट देना भी आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए ये 2 घंटे आपके क्या हुए, लंच और रेस्ट के हो जाते हैं। Then 4 PM to 7 PM, 4 PM to 7 PM आपका जो कोचिंग है या ट्यूशन है वो टाइम आपको कवर कर लेना है। मीन्स जो स्टूडेंट कोचिंग जाते हैं ट्यूशन का करते हैं वो अपना उस 3 घंटे में कवर कर ले। अगर कोई ट्यूशन कोचिंग नहीं जाता है तो वो फिर अपना सेल्फ स्टडी करे। अगर कोई भी स्टूडेंट को ट्यूशन नहीं करता है, मान लिया 4 to 5 का करता है, 6 to 7 का नहीं करता है, तो वो उस टाइम में अपना जो भी आपका सेल्फ स्टडी का वर्क है, लर्निंग वर्क है, वो कर ले। मीन्स ये जो आपका 4 to 7 है ये आपका स्टडी वर्क है, राइट। कोचिंग का हो ट्यूशन का हो, अगर कोचिंग ट्यूशन नहीं जाते हैं तो स्टडी करें, क्लियर। Then 7 to 8 आप अपना डिनर टाइम, फैमिली टाइम आपका इंजॉय करें अच्छे से। That means यहाँ पे हम लोग फिर से इंजॉय कर रहे हैं, देख रहे हैं ना हम लोग कि हम इंजॉय भी कर रहे हैं, हम रेस्ट भी ले रहे हैं, स्टडी भी कर रहे हैं, स्कूलिंग भी कर रहे हैं, अपना कोचिंग भी कर रहे हैं, ट्यूशन भी कर रहे हैं। नाउ हम लोग उसके बाद आ जाते हैं सेल्फ स्टडी पर। बहुत सारे स्टूडेंट्स स्कूल्स जाते हैं, ट्यूशन जाते हैं और उन्हें लगता है कि मैंने तो स्टडी कर ली, मैं तो बहुत पढ़ लिया, सुबह से पढ़ ही तो रहा हूँ, स्कूल में पढ़ा हूँ, ट्यूशन पे पढ़ा हूँ, कोचिंग पे पढ़ा हूँ, तो वो रात को सेल्फ स्टडी करना पसंद नहीं करते। मैं आपको एक बात बता देती हूँ, अगर आपने सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे तो आप एग्ज़ाम में मार्क्स नहीं ऑब्टेन कर सकते। अगर आपको अच्छे मार्क्स ऑब्टेन करने हैं तो उसके लिए सेल्फ स्टडी कंपलसरी है। सेल्फ स्टडी के बिना आप अच्छे मार्क्स ऑब्टेन नहीं कर पाओगे। ये बात अपने दिमाग में फिक्स कर लीजिए कि सेल्फ स्टडी तो करनी ही करनी है, क्लियर। सिर्फ टीचर पे ही डिपेंडेंट नहीं रहना है कि यस टीचर ने ये दिया मैंने ये कर लिया, यस टीचर ने ये दिया मैंने ये कर लिया, it means आपने सब स्टडी कर ली। नो, आपको सेल्फ स्टडी की ज़रूरत है। आपको क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करने होंगे, खुद से रिवीजन भी करना होगा, खुद से अनसॉल्व पेपर भी सॉल्व करने होंगे, खुद से टेस्ट सीरीज भी सॉल्व करनी होगी, राइट। तो ये सब सेल्फ स्टडी में आता है आपका। उसके बाद सेल्फ स्टडी के लिए 8 to 10 का आपका टाइम होगा। 8 से 10 बजे तक आपको सेल्फ स्टडी करनी है। मॉर्निंग में हमने सेल्फ स्टडी की, ये हमारा 5:30 to 8:30 का जो ये टाइम था मॉर्निंग का, ये हमारा सेल्फ स्टडी का था।
ठीक है। उसके बाद स्कूलिंग ट्यूशन हुआ। Then again आपको 8 to 10 PM means 2 hours आपको सेल्फ स्टडी करनी है, जिसमें आपको long question answers, test series, question papers, जैसे कि आपका इंग्लिश हो जाता है, SST हो जाता है, हिंदी हो जाता है, इनके क्वेश्चन आंसर्स आप लर्न कर सकते हैं, क्योंकि इस टाइम में आप इजीली लर्न कर पाएंगे। क्लियर? अच्छे से समझ आ गया कि हमें किस टाइम सेल्फ स्टडी करनी है, किस टाइम स्कूल जाना है, किस टाइम ट्यूशन जाना है, ये कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया। सो हमारा 8 to 10 PM का टाइम रहेगा long question answers, test series, question paper solving, इस टाइप से। लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स को लर्निंग का तरीका मैंने आपको बताया हुआ है, आप वीडियो में जाकर देख सकते हैं। एंड राइटिंग कैसे इम्प्रूव करें, कैसे जल्दी जल्दी लिखें कि आपका पेपर ना छूटे, वो भी मैंने आपको वीडियो में बताया हुआ है, आप जाकर देख लीजिएगा। Then 10 PM go to sleep, 10 o'clock 10 बजे आप सो जाइए, ठीक है। उसके बाद आप जानते हैं 7 आवर्स की नींद सफिशिएंट होती है, तो 4:30 पे आप अपना अलार्म लगा लीजिए। 4:30 to 5 o'clock तक आप अपना उठने का टाइम रखिए। Then आधे घंटे में चाय वाय लेकर आप सुबह मॉर्निंग में स्टडी स्टार्ट कर सकते हैं। कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो 11 बजे तक पढ़ना चाहते हैं, 11 बजे तक पढ़ सकते हैं, तो उन स्टूडेंट के लिए बता देती हूँ one word question, short answer, formulas, बहुत सारे फॉर्मूलाज होते हैं, मैथ्स के होते हैं, आपके कंप्यूटर के भी होते हैं, साइंस में के भी होते हैं, बहुत सारे होते हैं, कंप्यूटर में कोडिंग भी होती है, वो सभी आप इस बीच में कर सकते हैं। इससे आपको ईजीली, क्योंकि क्या होता है कि जैसे हम लेट नाइट स्टडी करते हैं तो हमें नींद जल्दी आने लगती है। अगर हम लॉन्ग क्वेश्चन करेंगे, थ्योरेटिकल पोर्शन करेंगे, तो उस टाइम में इस टाइप के क्वेश्चंस आप करेंगे, ठीक है। Then आप अपना मॉर्निंग का, कुछ स्टूडेंट 11 o'clock तक सोना चाहते हैं तो वो मॉर्निंग में अपना 5:30 से शेड्यूल बना सकते हैं उठने का, ठीक है। तो इस तरीके से मॉर्निंग वाले स्टूडेंट्स के लिए पूरा टाइम टेबल डिसाइड किया हुआ है। इस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग अगर आप स्टडी करेंगे तो ऑब्वियसली I am sure कि आप 100% मार्क्स अचीव कर लेंगे। बट ध्यान रखना, अगर आप किसी भी दिन स्टडी नहीं करेंगे या फिर ब्रेक ले लेंगे या फिर प्रॉपर वे में स्टडी नहीं करेंगे तो आप अच्छे मार्क्स ऑब्टेन नहीं कर पाएंगे। यही रीज़न होता है 100% मार्क्स अचीव करने वाले स्टूडेंट्स का। जो स्टूडेंट्स 100% मार्क्स अचीव करते हैं वो स्मार्ट वर्क करते हैं, मीन्स वो इंजॉय भी करते हैं, वो स्लीपिंग भी करते हैं एंड स्टडी भी करते हैं। So this is your smart work. Friends, एक कोटेशन ध्यान रखना अपने माइंड में जो आपको आगे तक ले जाएगी। जब तक मेरी सफलता पाने की इच्छा मजबूत है तब तक असफलता मुझे छू भी नहीं सकती। सो ध्यान रखना, जब तक आप लाइफ में सक्सेस होना चाहेंगे, ये वाली आपकी इच्छा मजबूत है कि मुझे ये सब करना है, आपकी सक्सेस होने वाली जो इच्छा है वो मजबूत है, तब तब तक आपकी असफलता आपको छू भी नहीं सकेगी। सो अगर आपने डिसाइड कर लिया कि मुझे 100% मार्क्स लाने ही लाने हैं, then आप लेके आओगे। सो इसके लिए सिर्फ आपको स्मार्ट वर्क की ज़रूरत है। अच्छे से मेहनत करें, TimeTable के अकॉर्डिंग अपना शेड्यूल बनाएं, सभी टेस्ट सीरीज, सभी question papers, last year question papers, जो भी आपके क्वेश्चंस हैं उन सभी को आप सॉल्व करें। यही टाइम है आपके स्टडी करने का, जिसमें आपका आगे की पूरी लाइफ आपके डिपेंड होती है। पूरा लाइफ का जो आपका शेड्यूल होता है, पूरी जो लाइफ का वर्क होता है, वो सभी आपका यहीं पर डिपेंड करता है। आपको एग्जाम से डरना नहीं है, ईजीली आपको अपना सिर्फ पेपर देना है, कोई टेंशन नहीं लेने की board exam board exam board exam कोई नहीं है, सिंपल एग्जाम होते हैं, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, सिर्फ आपको अच्छे से स्टडी करनी है। अगर आप अच्छे से स्टडी कर लेंगे तो ऑब्वियसली आप बोर्ड एग्जाम में अपने जो भी क्वेश्चंस आएंगे वो सब उनको करके आएंगे। और ध्यान रखना, मार्किंग अदर एग्जाम से बहुत ईजी होती है बोर्ड एग्जाम की, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है। क्लियर? तो गाइज आप अपनी ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए, उनको भी मोटिवेट कीजिए, जिससे कि उनको भी मोटिवेशन मिले स्टडी करने का और उनके भी माइंड से स्ट्रेस ख़त्म हो जाए कि नहीं स्टडी हमें करनी है, इतना सिलेबस रह गया, ये सब उनके माइंड से स्ट्रेस ख़त्म हो जाना चाहिए, आपके माइंड से भी स्ट्रेस ख़त्म होना जाना चाहिए। फ्री माइंड होकर स्मार्ट वर्क के साथ आपको स्टडी को करना है। ओके फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। Bye bye, take care.